नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Lloyds Engineering Works Ltd. ये स्टॉक 80.60 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। आज मार्केट में इसने 2.14% का अप मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी 9,231 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 57.25% है। बुक वैल्यू 3.59 है। डिविडेंड यील्ड 0.25% एंड फेस वैल्यू 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो की बात करें तो मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पेन पे, एंड 1 मंथ पे देखें तो मीडियन से छोटू सी ऊपर है, तो कोई इतनी दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। अभी सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा, अ, यहाँ पे इम्प्रूव हुआ था quarter on quarter and sales quarter on quarter decrease हुई थी। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, अ, सबसे पहले तो आज जो हमें मूव मिला है 2.14% का, कल हमने बात भी की थी कि स्पिनिंग टॉप मिला है, हो सकता है कि यहाँ से हमें रिवर्सल मिले। तो यहाँ पे हमें डेथ क्रॉस मिला था, पहले हमें डेथ क्रॉस मिला, फिर हमें गोल्डन क्रॉस मिला, फिर हमें डेथ क्रॉस मिला। अब हो सकता है कि हमें, अ, मंडे को गोल्डन क्रॉस यहाँ पे मिले। आरएसआई की बात करें 51.81 पे है। आरएसआई के पास काफ़ी हेडरूम है यहाँ पे मूव करने के लिए अगर ये मूव देता है। So basically we were waiting कि राइट इशू की कोई न्यूज़ आए, बट राइट इशू की इस एजीएम मीटिंग में कोई न्यूज़ नहीं आई है। सो प्रेफरेंशियल इशू के बारे में है, आज कुछ न्यूज़ आई है, उसको आगे डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए जो हमारे हम टारगेट लेके चले थे, ये इसको अचीव करने के लिए हमारे पास हमें 5.97% के मूव की ज़रूरत है। तो जो कि न्यूज़ आई है, तो ये टारगेट जो है मैं थोड़े से रिवाइज़ करना चाहूँगी। लेट्स सी वो हम कर पाते हैं, अ, उसको, अ, अचीव या नहीं। बट अभी के लिए एक बार वीकली चार्ट पे चलेंगे क्योंकि मंथ हमारा, सॉरी वीक हमारा ये ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे लास्ट वीक में हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छी कैंडल मिली। पहले हमें इन्वर्टेड हैमर मिला एंड लास्ट वीक में हमें काफ़ी अच्छी बुलिश कैंडल मिली, हमें 4.54% का मूव मिला था। इस वीक में हमें बहुत छोटू सा मूव मिला, 0.65% का ही मिला है, बट हमें हैमर बनाता हुआ दिखाई दिया है। एंड इससे हमें पता चल रहा है कि स्टॉक में बायर्स एक्टिव हो चुके हैं एंड, uh, यहाँ पे सेलर्स का दबाव तो ज़रूर है, बट उतना कुछ खास दबाव नहीं है। 81 की रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसको डेली चार्ट पे हम एक बार करते हैं एनालाइज। अभी के लिए बॉलिंजर बैंड हम लगा के चलेंगे एंड स्टॉक जो है 20 वीक सिंपल मूविंग एवरेज से तो ऑफकोर्स ऊपर ही, अ, ट्रेड करा है, ये एक अच्छी बात है। आरएसआई हमारी 63.41 पे है, आरएसआई काफ़ी अच्छी स्टेज पे है एंड ये 60 को टेस्ट करके रिवर्सल ले रही है, तो हो सकता है कि हमें कुछ मूव देखने को मिले, बाकी बहुत सारी चीज़ों पे, अ, डिपेंड करता है। अभी के लिए बॉलिंजर बैंड को देखें डेली चार्ट पे तो बॉलिंजर बैंड का माउथ काफ़ी नैरो हो गया है। स्टॉक अभी जो है अपने 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से ऊपर है। ये एक अच्छी बात हो गई है कि स्टॉक ने उसको 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज का जो बैरियर था उसको ब्रेक कर दिया है, उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। आज जो हमें मूव मिले हैं, इसने जो हाई लगाया है 81.20 का लगाया है, तो हमें पता ही है कि 81 की रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, नहीं यहाँ पे काफ़ी शॉर्टर्स बैठे हैं, तो यहाँ पे वो दबाव ज़रूर देखने को मिला है।
वॉल्यूम में छोटू सा जंप दिखा है हमें, कल वॉल्यूम आया था थ्री मिलियन का एनएसई पे एंड आज वॉल्यूम आया है 3.598 मिलियन का एनएसई पे, तो वॉल्यूम में थोड़ा सा जंप ज़रूर देखने को मिला है, ये एक अच्छी बात है। एंड जंप के साथ साथ हमें छोटा सा मूव भी देखने को मिला है। तो अभी के लिए चलते हैं एक बार बीएसई के ऊपर। बीएसई पे देखिए सबसे पहले तो इसका प्राइस बैंड है ट्वेंटी परसेंट का। न्यूज़ आज तीन आई हैं तो उनको एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ थी तो इसमें कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, बट इसमें ये ज़रूर है कि यहाँ पे जो ई ई वोटिंग हुई थी तो उसका उन्होंने बताया कि ये ये जो डिसीज़न लिए गए थे जो पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये सारे डिसीज़न जो है वो मेजॉरिटी के साथ पास हुए हैं। तो ये एक अच्छी बात हुई कि हर एक डिसीजन मेजॉरिटी के साथ पास हुआ है। यहाँ पे आगे यहाँ पे ई ई वोटिंग का इन्होंने अलग अलग से बताया कि कितने परसेंट किसका रहा है, पब्लिक का क्या रहा है एंड पब्लिक अदर्स क्या रहा है, पब्लिक इंस्टीट्यूशन होल्डर्स का क्या रहा है, कितना परसेंट रहा है और क्या उनकी वोटिंग रही है। तो हर किसी में आप वोटिंग का देख सकते हैं, ठीक है। एक तो ये न्यूज़ है फर्स्ट वाली। सेकंड वाली जो न्यूज़ है उसमें कुछ चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बोला है, और ये चीज़ें भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है the members of the company have approved in the extraordinary general meeting, E E G M जो मीटिंग होती है, held on 29th, and also the board of directors decided and approved alteration in main object clause uh, 3A of memorandum of association by substituting existing clause 2 with the following clause. तो ये हमने पहले भी बात करी थी, जो हमने एक बनाई थी जब इसका रिजल्ट आया था ना, उसी के साथ साथ ये सारी चीज़ें भी आई थी। तो हमने एक लॉन्ग वीडियो बनाई थी फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स की, तो उसमें सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं, आप रेफरेंस के लिए वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो उसमें ये सारी बात की गई थी कि यहाँ पे इन्होंने एक फैक्ट अपना एक ओपन किया है जिसमें इन्होंने लिखा है कि to carry on the business of developers, builders and general construction contractors and everything. तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कंस्ट्रक्शन वाली चीज़ में इन्होंने अपना एक डोर ओपन रखा है, एक विंडो ओपन रखा है कि इन फ्यूचर जैसे वो करना चाहें तो उनकी विंडो ओपन है कि वो इमीडिएटली जंप कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़ इन्होंने यहाँ पे बोला है कि जो शेयर कैपिटल है उसको इन्होंने अप्रूवल मिल गया है इनको इंक्रीज करने का। पहले उन्होंने बोला था कि प्रपोजल डालेंगे तो उनको अप्रूवल मिल गया है इंक्रीज करने का। तो शेयर कैपिटल पहले 120 करोड़ का था एंड अभी जो शेयर कैपिटल है वो 200 करोड़ का कर दिया गया है। अब ये चीज़ क्यों हुई है, मैंने उस वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था कि इन्होंने यहाँ पे मोटिव नहीं डिस्कस किया है कि क्यों हुआ है ये, but which what I am guessing, अब हो सकता है मैं गलत भी हूँ, बट मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं या टेंडर्स होते हैं जिनके लिए ना शेयर कैपिटल का एक क्राइटेरिया होता है कि इतने ऊपर इत, इतने अमाउंट से ऊपर शेयर कैपिटल रहेगा तो ही आप एलिजिबल हो उस चीज़ को करने के लिए, या तभी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो उस चीज़ में। तो हो सकता है कि वो चीज़ हो, अदर देन दैट अगर कोई और इनका इसके पीछे कोई और रीज़न होगा, कोई और मोटिव होगा, तो हो सकता है with the passage of time ये बता दें। तो अभी के लिए तो मुझे ये लग रहा है। एंड यहाँ पे इन्होंने वही चीज़ सारी ब्रीफ में बताई है और कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं है।
अब थर्ड जो न्यूज़ है उसमें कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान में देने वाली हैं, जो आ, मुझे रीड बिटवीन द लाइंस वाला जो फैक्टर है वो मैंने अपना ऑन किया है, तो वो मुझे लग रहा है। अब देखते हैं कि क्या होता है। तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आ, जो Thursday 29 August 2024 have conceded and approved the finance preferential issue of share. Details नीचे हैं। तो इक्विटी शेयर्स हैं, प्रेफरेंशियल प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट है, और ये किस चीज़ के अलॉटमेंट है आपको याद होगा कि हमने बात करी थी कि जो मिस्टर भरत पटेल हैं उनको प्रेफरेंशियल इशू के सहारे वो सारी चीज़ें दी जा रही है। एक सेकंड के लिए हम ड्राइंग ऑन कर लेते हैं। यस, तो प्रेफरेंशियल इशू से इनको ये सारी चीज़ें दी, दी जा रही हैं। और ये कितना परसेंट था? ये था 66%। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ट्रेंच थी अपनी, फर्स्ट ट्रेंच में इन्होंने बात करी थी, एक तो इन्होंने बात करी थी, इसको मेरी ड्राइंग थोड़ी अच्छी नहीं है so please bear with me. तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्स परसेंट था एक, ठीक है, एंड दूसरा था इलेवन परसेंट। तो इलेवन परसेंट का, सिक्सटी सिक्स परसेंट का तो ये प्रेफरेंशियल इशू यहाँ पे मिल रहे हैं, एंड इलेवन परसेंट का जो था उसके ट्वेंटी फाइव करोड़ का इन्होंने कैश देना था, ठीक है। तो ड्राइंग सही नहीं है तो आप खुद ही समझ जाना भी। तो 25 करोड़ का इन्होंने कैश देना था। तो अभी कैश तो इन्होंने लिखा भी है यहाँ पे, उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। ये चीज़ें मैंने वीडियो में भी वो इंक्लूड करी हैं सारी, तो इन्होंने लिखा भी है यहाँ पे, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। तो इन्होंने यहाँ पे बोला है और कितने शेयर दे, जो प्रेफरेंशियल इशू जा रहे हैं तो कितने शेयर्स जा रहे हैं, तो यहाँ पे जा रहे हैं one crore seventy six thousand five hundred, sorry one crore seventy six thousand, I am really sorry, one crore seventy six lakhs five thousand six hundred thirty four इतने इक्विटी शेयर जा रहे हैं। एंड वो कितने रुपए के होते हैं, वो होते हैं डेढ़ सौ करोड़ के आसपास, वन फिफ्टी करोड़ के आसपास उसका बनता है। और वन रुपी जो है इनका अमाउंट है, फेस वैल्यू है, एंड जो प्रीमियम है वो 84.20 का। तो मैंने थोड़े दिन पहले भी एक वीडियो में ये किया था कि बेंचमार्क तो ऑलरेडी सेट है एटी फाइव रुपीज़ ट्वेंटी पैसा का, कि यहाँ पे डेढ़ सौ करोड़ के शेयर्स कोई बंदा उठा रहा है, उसको दिए जा रहे हैं, उठा क्या रहा है, बेसिकली डील हुई है, तो किसी को दिए जा रहे हैं मिस्टर भरत पटेल को, तो ऑफ कोर्स इन्होंने कुछ तो देखा होगा जो अपनी कंपनी में ये 66% का स्टेक दे रहे हैं इन प्रेफरेंशियल इशू के बदले, और eighty four point, eighty five point two zero के प्राइस पे इनको वो शेयर्स मिल रहे हैं, तो इनको ऑफ कोर्स ग्रोथ दिखी होगी तभी इन्होंने लिए होंगे। तो it, it means sooner और लेटर फ्यूचर तो इस कंपनी का ब्राइट है। थोड़े हिकअप तो ऑफकोर्स आते हैं, कोई भी बिजनेस ऐसा नहीं होता है जो सिर्फ ऊपर ही जाता है, हिकअप्स अप्स एंड डाउन्स तो ऑफकोर्स चलते हैं। एंड इसमें, अ, इनका प-, जो शेयर इस सारे, अ, चीज़ों के बाद जो इनकी होल्डिंग बन जाती है इस कंपनी में मिस्टर, अ, भरत जे पटेल की, वो 1.51% होल्डिंग बन जाती है। और Lloyd Engineering Works Ltd की टीआईपीएल में जो होल्डिंग बनती है वो 66 परसेंट बनती है। अब 66 फर्स्ट ट्रेंच जो है 66 परसेंट प्लस 11 परसेंट और आता है, 11 परसेंट जो है वो कैश में है। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, इन्होंने जो जो जब रिजल्ट आया था उस वीडियो में डाला था, तो मैंने उस वीडियो में आप देख सकते हैं डिटेल में दिया है। तो इसमें इन्होंने बात करी थी कि जो सेकंड ट्रेंच रहेगी ना, तो वो जो रहेगी वो फर्स्ट ट्रेंच के कंप्लीट होने के विद इन थ्री मंथ्स उनको करना ही पड़ेगा। तो अगर ये अभी प्रेफरेंशियल इशू का अप्रूवल कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि अब डेट नहीं दी है इन्होंने कि ये कब इसका डिसबर्स कर रहे हैं। तो जब भी ये फर्स्ट ट्रेंच कंप्लीट हो जाएगी, तो अगर ये अगस्त थर्टी ट्वेंटी नाइन्थ को आया है तो अगस्त थर्टी को, मतलब नवंबर के एंड में हो सकता है, नवंबर के एंड में या दिसंबर के स्टार्टिंग में मोस्ट uh, प्रोबेबली इस Lloyd Engineering Works Limited के पास 88 परसेंट का मुझे लगता है कि शेयर इनके पास इस इस मंथ इस ईयर के अंदर अंदर 88 परसेंट का शेयर टीआईपीएल में Lloyd Engineering Works Limited का हो जाएगा, क्योंकि उनको नेक्स्ट सेकंड जो ट्रेंच है वो थ्री मंथ्स के अंदर अंदर करनी पड़ेगी। तो ये न्यूज़ है अभी के लिए। तो ऑफ कोर्स ये ठीक ठाक न्यूज़ है क्योंकि ये अब जो उन्होंने प्रॉमिस किया था उसके ऊपर काम कर रहे हैं, बट मुझे ये नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा एकदम से स्पाइक अप करने वाली न्यूज़ है। बट यस, अभी काफ़ी स्टॉक डाउन भी है एंड थोड़ा सा ये न्यूज़ आ गई है तो मुझे लगता है थोड़ा सा स्टेबिलिटी उसको ज़रूर मिल सकती है। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें 51.20 परसेंट गया है, तो डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी अच्छा गया है। एंड हमने लास्ट टाइम भी बात करी थी कि हो सकता है कि I am so sorry, हो सकता है कि ये हमारी रिवर्सल कैंडल हो एंड ये यहाँ पे हमें छोटू सा मूव दिखने को मिला है। अब मेन जो बात है वो 81 की जो ये रेजिस्टेंस है इसको जब ब्रेक करके ऊपर सस्टेन करेगा तभी मुझे लगता है कि हम शॉर्ट टर्म की या शॉर्ट टर्म की एंट्री बना सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए तो चलो ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए अकोमुलेट किया जा सकता है। अभी राइट इशू की कोई न्यूज़ नहीं आई है, तो हमने बात करी थी अगर राइट इशू की न्यूज़ आती है तो एनालिसिस डिफरेंट होती है, तो राइट इशू की कोई न्यूज़ अभी तक आई नहीं है। अब let's see ये राइट इशू की न्यूज़ कब देते हैं। तो अभी के लिए जो हमारे टारगेट हैं उसको थोड़ा सा मैं चेंज करके चल रही हूँ। वैसे तो अभी हमें फ्राइडे को मिला है इसका लाइक रिवर्सल मिला है, बट दो दिन की छुट्टी है तो कोई न्यूज़ आ जाए या कोई, क्योंकि मार्केट में मोमेंटम जब टूट जाता है तो थोड़ी चेंज भी हो जाती हैं चीज़ें। तो अभी के लिए जो हम टारगेट हैं वो हम लेके चलते हैं इस मंथ के एंड के, मुझे लगता है ये इसके आसपास ये ट्रेड करता हुआ हो सकता है फिर से अपने हाई के आसपास। एंड अगर बीच में राइट इशू की न्यूज़ आ जाती है या कोई और न्यूज़ आ जाती है तो ऑफकोर्स हमारी एनालिसिस चेंज हो जाएगी, क्योंकि बड़ी बहुत ऐसी न्यूज़ेज हैं जिनकी वजह से एनालिसिस नहीं चेंज होती, बट कुछ कुछ न्यूज़ेज ऐसी होती है जिनकी वजह से एनालिसिस चेंज हो जाती है। तो यस, एंड रेस्ट मार्केट का किसी को कोई पता नहीं है। हम भी यहाँ पे जो भी यहाँ पे यूट्यूब पे चैनल्स होंगे वो सारी चीज़ों को एनालाइज करते करके चलते हैं। किसी को नहीं पता मार्केट कब करेक्ट होनी है, किसी को नहीं पता क्या होना है, हर कोई अपना एनालिसिस के थ्रू ही कर रहा है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस अपना ज़रूर लेके चलें। यही एक मेरा मेन रीज़न होता है बोलने का कि स्टॉप लॉस अपना ज़रूर लेके चलें, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से काफ़ी सारी न्यूज़ेज़ ऐसी होते हैं जिनकी वजह से हिट करता है, और कई बार ऐसा होता है कि मार्केट ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रही होती है तब भी करेक्शन आ जाती है कई बार, तो स्टॉक्स पे उसका असर देखने को मिलता है। तो अभी के लिए यही मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझे पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।